नास्कार आप देख रहें की बॉलीवूड जब भी बॉलीवूड के महानायक बिग बी के फिल्मी करियर की बेहतरीन फिल्मों की बात करते हैं तो उसमें डॉन मुवी का नाम आवश्र लिया जाता है इस फिल्म को रिलेज हुए लगवग 45 साल हो चुके हैं लेकिन आज भी लोग इस फिल्म को बेहत ही चाओ से देखते हैं इस फिल्म की कहानी से लेकर किरदारों तक हर चीज फैंस को बेहत पसंद आई थी अमिताब बच्चन, जीनत अमान और प्राण अभिनितिय फिल्म ब्लॉक बश्टर रही थी आम तोर पर हम केवल इस फिल्म के किरदारों द्वारा परदे पर निभाई जाने वाली एक्टिंग को देख करी उसे पसंद करते हैं हाला कि किसी भी फिल्म के बनकर रिलीज होने तक के सफर में कई किस्से होते हैं जिसके बारे में फैंस को पता ही नहीं होता है डॉन से जुड़े भी ऐसे कई किस्से हैं जिसके बारे में फैंस को पता ही नहीं है तो चलिए आज इस वीडियो में हम जानते हैं ऐसे ही कुछ किस्सों के बारे में और जानेंगे कैसे एक Rejected Script बन गया इतना बरा Blockbuster Film लेकिन उसे पहले अगर अभी तक अपनी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले डान फिल्म का हिस्सा खईके पान बनारस वाला सूपर हिट रहा था लेकिन बहुत कम लोगों को इस बात की जानकारी है कि वास्तों में यह गाना इस फिल्म के लिए तो बना ही नहीं था जबकि यह देवानंद की फिल्म बनारसी बाबू का हिस्सा था हाला कि बाद में जब मनोज कुमार ने सिफारिश की कि या गीत डॉन फिल्म का हिस्सा होना चाहिए उनका मत था कि यह एक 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 एक्शन फिल्म है तो ऐसे में दर्शकों को थोड़ा लाइट फिल्म करवाने के लिए एक मज़ेदार गाना भी होना चाहिए जिसके बाद इस गाने को फिल्म में रखा गया जिस गाने को लोग आज भी सुनना पसंत करते हैं उस सौंग खई के पान बनारस वाला को शूट करते हुए बिग बी का पैर फ्रेक्चर हो गया था दरसल लावारिश मुवी के दौरान बिगवी का पैर फ्रेक्चर हो गया था और फिर उन्होंने ऐसे ही खई के पान बनारस वाला गाना शूट किया यही कारण है कि इस गीत के निर्मान के दौरान अमिताब बच्चन पूरे समय लंगडा कर चल रहे थे इस बेहतरीन गाने को रिकॉर्ड करते समय गायक किशोर कुमार को वास्तों में पांच चबाना पड़ा था और फिर उसे प्लास्टिक शीट पर थूकना पड़ा उन्होंने ऐसा किया ताकि यह ओन स्क्रिन पूरी तरह से नेचुरल लगे यकीनन उनका यह फैसला पूरी तरह से सही था इससे गाने के बोल एक वास्त्विक प्रभावट डाल रहे थे आपको शायद पता नहों लेकिन इस फिल्म में बेहतरीन अदकारा फरीदा जलाल ने भी अभी नहीं किया था दरसल उन्होंने इस फिल्म के लिए बॉम्बे हवाई अड़े पर पांच मिनट का सीन शूट किया लेकिन बाद में निर्माताओ को एहसास हुआ कि उनके किरदार ने फिल्म में ज़्यादा वेट नहीं डाला जिसके चलते बाद में उनके रूल को फिल्म से हटा दिया गया इस फिल्म के निर्माता नरीमन निरानी एक बहतरीन स्क्रिप्ट ढून रहे थे और ऐसे में उन्होंने लेखक सलीम जावेज से संपर किया था उस समय सलीम ने उनसे कहा कि उनके पास एक स्क्रिप्ट तो है लेकिन वो देवानन से लेकर प्रकाश महरा और जितंदर तक सभी ठुकरा चुके हैं अगर वे चाहे तो इस पर काम कर सकते हैं जब नरीमन ने इस स्क्रिप्ट को सुना तो उन्होंने कहा कि यह फिल्म तो जरूर से जरूर चलेगी और इस तरह अमिताब बच्चन की फिल्म डॉन बनी थी और बनने के बाद जब रिलीज हुई तो यह ब्लॉग बस्टर साबिस हुई तो दोस्तो यह थी डॉन मुवी के चंद अंसुने किस्से डॉन फिल्म का कौन सा सीन आपको बेहत पसंद है हमें कमेंट कर जरूर बताए वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर करें मिलेंगे अगले एपिसोड में फिर किसी दिल्चस्प किस्सों के साथ तब तक क लिए नमस्कार